दोस्तो स्वागत है आप सबका एक बार फिर से डिप्लोमा होल्डर्स पर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गार्डेन रीच सीब बिल्डर्स एंड इंजिनियर्स लिम्टेट की तरफ से डिप्लोमा और बीबी टेक वालों के लिए वेकेंसी आई हुई है यहाँ पर आपकी अलग अलग पोश्टों पर वेकेंसी रहेगी लगबग सभी ब्रांचों को यहाँ पर रिलिजबल किया गया है सेलरी यहाँ पर आपको काफी अच्छे मिल जाएगी औल अवर इंडिया के कंडिडेट यहाँ पर अफलाई कर पाएंगे बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिसकस करेंगे उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फोम में आपको जोब सब्डेट मिलते रहें इसके साथ ही आप टेलिग्राम चैनल और वाट्सब ग्रूप को भी जोइन कर लीजिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हम हैं के ओफिसल नोटिस पर नोटिस आपका गार्डेन रिच सिप बिल्डर्स एंड इंजिनियर्स लिम्टेट की तरफ से निकाला गया है ये आपकी एक मिनिरत्न कंपनी है मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस में आती है और गॉर्मेंट ओफ इंडिया का इंटरप्राइज़ है यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोश्टों पर वेकेंसी रहेगी यहाँ पर डिप्लोमा और बी-बी-टेक वाले अपलाई कर पाएंगे इन सभी पोश्टों में अपलाई करने के लिए आपके पास एक्स्पिरियंस होना चाहिए पहली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सीनियर मेनेजर के लिए क्वालिफिकेशन में आपको बताया है अगर आपने 4 साल का बी-बी-टेक किया है मैकेनिकल, एलेक्रिकल या फिर मरीन इनजिनिरिंग में आप यहाँ पर रिलीजबल रहेगे salary यहाँ पर आपको 70,000 रुपे से लेकर 2,000,000 रुपे प्रतिमंथ मिलने वाली है अगली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है junior manager के लिए total यहाँ पर आपकी 4 post वेकेंसी रहेगी qualification में आपको बताया है अगर आपने डिपलोमा किया है mechanical, civil या फिर architecture engineering में आपके पास 8 year cover के experience से आप यहाँ पर apply कर पाएंगे upper age limit यहाँ पर आपकी 32 साल रहने वाली है और salary यहाँ पर आपको 30,000 रुपे से लेकर 1,20,000 रुपे प्रतिमंथ मिल जाएगी अगली वेकेंसी भी यहाँ पर आपकी रहने वाली है junior manager post पर तोटल यहाँ पर आपकी 5 post पर वेकेंसी रहेगी अगर आपने डिप्लोमा किया है electrical engineering में या फिर electronic engineering में आपके पास 8 year cover के experience से आप यहाँ पर apply कर पाएंगे salary यहाँ पर आपको E0 grade की मिल जाएगी अगली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है junior manager के लिए तोटल यहाँ पर आपकी 6 post पर वेकेंसी रहेगी अगर आपने डिप्लोमा किया है mechanical या फिर production engineering में आपके पास 8 year cover के experience से आप यहाँ पर apply कर पाएंगे salary यहाँ पर आपको E0 grade की मिल जाएगी अगली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है deputy manager के लिए qualification में आपको बताया है अगर आपने full time में BB take किया है engineering की किसी भी ब्रांच में और उसके साथ आपने डिप्लोमा किया है industrial safety में आपके पास 5 year cover के experience से आप यहाँ पर apply कर पाएंगे salary यहाँ पर आपको 50,000 रुपे से लेकर 1,60,000 रुपे प्रतिमन्थ मिल जाएगी अगली vacancy यहाँ पर आपकी रहने वाली है manager post पर total यहाँ पर आपकी एक post पर vacancy रहेगी अगर आपने 4 साल का BB take किया है engineering में आप यहाँ पर apply कर पाएंगे इस post में apply करने के लिए minimum आपके पास 8 year cover के experience होना चाहिए अगली vacancy यहाँ पर आपकी रहने वाली है senior manager के लिए अगर आपने 4 साल का BB take किया है mechanical, civil, electrical या फिर computer science engineering में आपके पास 11 year cover के experience है आप यहाँ पर apply कर पाएंगे salary यहाँ पर आपको E4 grade की मिल जाएगी और भी यहाँ पर आपकी काफी positions पर vacancy है जहाँ पर diploma और BB take वालों को eligible किया गया है और इन सभी पोस्टों में apply करने के लिए आपके पास higher experience होना चाहिए आपकी main branch के लावा आपकी जो भी allied branch हैं उन ब्रांचों को भी यहाँ पर eligible किया गया है यह जानकरी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं बात करें आपकी application fee के बारे में अगर आप UR, OVC या फिर EWS category में आते हैं तो application fees यहाँ पर आपको 590 रुपे देनी है बाकी की किसी भी category को यहाँ पर कोई भी application fees नहीं देनी है बात करें आपके apply process के बारे में तो apply process यहाँ पर आपका online और offline रहने वाला है form online होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं 11 जनवरी से last date यहाँ पर आपकी एक फरवरी रहेगी इसके बाद में आपको अपने application form का print out लेना है उसके साथ में आपकी जितने भी ज़रूरी document है उन सब को आपको self test करना है और भेज देना है इनके official address पर यह सभी document आपके 8 फरवरी तक इनके official address पर पहुँच जाने चाहिए जिस प्रकार की जानकारी आप लोग यहाँ पर अपने application form में प्रोवाइट करेंगे उसके हिसाब से ही sort list करके यहाँ पर आपको interview के लिए बुलाया जाएगा इंट्रेस्टिल और इलिजबल कंडिडेट यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं अभी के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए thank you शुक्रिया